7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 अंतरिक्ष में एक बाद फिर शानदार उडा इस रो यानि भारती अंतरिक्षन उस अंधान से गठन ने सिंगापूर के साथ सेटिलाइट एक साथ लॉंच किये है रविवार सुबह साढ़े 6 बजे श्री हरी कोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से PSLV C-56 के जरिये इन उपग्रहों को अंतरिक्ष में भी जा गया PSLV C-56 रॉकेट की ये 58 भी उडान है इसके साथ ही PSLV C-56 ने सभी साथों सेटिलाइट को उनकी कक्षाओं में सठीक रूट से स्थापित कर दिया इस रुक्योर से बताया गया है कि ये मिशन सफलता पूरवक पूरक हो गया है इसरून इस सिंगपूर कर दिया गया है इसरूने सिंगपूर के जो सेटिलाइट लाँच किये हैं उनमें प्रमुक है ये सेटिलाइट हर मौसम में दिन और रात में भी तस्वीरे लेने में सक्षम है इसके अलावा वैलोक्स एम टेकनोलोजी डिमोंस्ट्रेटर माइक्रो सेटिलाइट अंतरिक्षमी भेजा गया साथ ही आर्केट यानी अट्मोस्फियरिक कपलिंग एंड डायमिक एक्स्प्लोरर नाम का एक प्रयोगिक सेटिलाइट भी लौँच किया गया स्कूब 2 नाम के नैनो सेटिलाइट का भी प्रक्षेपन हुआ जिससे एंटरनेट आफ तिंक्स की निर्बाद सिवधा मिलेगी इसके अलाफा, ग्लाजिया 2, नैनो सेटिलाइट और ORP-12, स्ट्राइटर सेटिलाइट भी अंतरिक्षमी भीजा गया इतना ही नहीं, PSLV के जरीए सुरु भविष्व में और भी कमाल करने की तयारी में है All of you know that the PSLV is now going to get industrialized and in coming days we will be seeing fully industry-owned PSLV's biggie being launched and that we are targeting early next year But this year itself we are going to have very exciting missions, the PSLV is going to be flying again As I mentioned, we are going to have the mission of the Gaganyan test vehicle which is currently getting integrated We are also planning to have the launch of the SSLV in its third development mission as well as the GSLV mission for launching inside 3DS This year we are going to have a special launch of the Ssro. Singapore के 7 नए सेटिलाइट सहथ, इस साल Ssro अब तक 53 विदेशी सेटिलाइट लाँच कर चुका है 1999 से अब तक Ssro 431 विदेशी सेटिलाइट लाँच कर चुका है इससे 400 मिलियन अमेर की डॉलर से अधिक यानि 33 अरब से जादा कमाई हो चुकी है अमेरिका, ब्रिटिन, जर्मनी, कैनेडा और सिंगापूर सेटिलाइट लाँचिक में भारत के सबसे बड़े ग्राहक है जाहिर है, उब ग्राहों के प्रक्ष्वेपन के लिए भारत अब तमाम देशों का पसंदीदा मुखाम बन चुका है दुनिया के बड़े देश भी स्पेस टेक्नलोजी के ख्षित्र में भारत का लूहा मान रही हैं और भारत के साथ सहुग बढ़ाना चाहते हैं जो तक शित्र में देश की शांदार काम्यावी का संकेत है